और पेट्रोल की किमत पेट्रोल और डीजल बिजनी की सप्लाई सरकार कर रही है आज चंद मुठी भर लोग है जो फोर विलर गाडियों से चलते हैं जिनको पेट्रोल की उपयोगता है आज समाज के अंदर पंचांदे परसंट लोग है जिनको पेट्रोल क्या हो सकता नहीं ह यहीं नहीं अभी और सुनिये तो अभी पेट्रोल डीजल के दाम बहुत कम है तो भाईया आप 95% में हैं कि 5% सवाल ये और सबसे बड़ा क्योंकि 55% में तो आप भी सोहदे से कम नहीं हैं बेरोजगार हैं यूपी की एक भासा में कहें लगता हैं आप कोई उज्जत उज्जत है नहीं न घर में है न सरकार महंगाई बढ़ रही है इसकी जिम्यदारी भी आपके ही कंदे पर हैं घर पे बैठे हैं खा रहे हैं पी रहे हैं और 95% वाले कटेगरी में आकर बस जीए जा रहे हैं उपेंद्र तिवारी की इस बयान पर उत्तर प्रदेश में भूचा ला गया है लोग अपने को दोनों हिस्सों में बाटने के लिए परिशान हैं कि हमें 95% में रखा गया है कि 5% में हलाकि उपेंद्र तिवारी ने युवा नेताओं को एक बड़ा मैसेज दे दिया काफिले के पीछे गाड़ी लगा कर 100 रुपे के पेट्रोल के चक्कर में लगातार शहर के चक्कर लगाने वाले उन युवा बेरोजगारों के लिए भी एक बड़ा मैसेज था कि सरकार ने भी ये साबित कर दिया कि आप 95% में हो जिसकी गाड़ी भी सरकार अगर चाहे तो उठा के बेज दे यानि आपके पेट्रोल यूज करने के तरीके या आप इस काबिल ही नहीं हो कि डीजल और पेट्रोल का इस्तिमाल करो रही बाद 5 पर्थनकी तो 5% हम उसे कह सकते हैं उपेंद्र तिवारी के अनुसार यानि जो बड़े बिजनसमैन हो नेता हो जिनके पास बीचारे बैठने के लिए एक सीट लेते हो लेकिन चलने के लिए 5 फोरिविलर कम सकम लगाते ही हो वरना पता कैसे चलेगा कि कोई प् बैयान को दिखाते हैं और इससे पुर में की गई बैयान बाजी का आप किस तरीके से इसको अपने दिल दिमाग में उतारते हैं ये भी बड़ा इंपोर्टेंट चीज है लेकर चलते हैं आज से कुछ साल पहले सपा नेता अंबिकाश ओधरी पर दिये हुए बैयान को सुन कि अपने बैयान सुना उपेंद्र तिवारी का कहना है कि सपा नेता क्या क्या करके कहां तक पहुंचे हैं यहां तक पहुंचने में उन्होंने क्या क्या किया है अब इसके आगे का जो वीडियो है जो सपा के लोगों ने किया था वो शायद हम आपको ना ही दिखाए तो ब बड़े नेताओं पर भी केस हुई थी जिसको लेकर उपेंद्र तिवारी की मा ने रोते हुए कहा था कि नेता मेरा बेटा है समासिवा वो करता है यानि अच्छे बुरे कर्म सब उसके हैं गाले उसकी मा कि उसने और बात भी सही है कि वहां पर सपा के नेताओं ने उपें दिवारी यहां पर भी नहीं रुके आगे कुछ एक ऐसा बयान उन्होंने फिर दिया जिसको लेकर कह सकते हैं कि आप फिजिक्स और केमेस्ट्री में पढ़ सकते हैं कि कि किसी चीज का जनक कौन है रेप के नेचर को जानने वाला पहला जनक मिला उत्तर प्रदेसी नहीं प सब्सक्राइब के गए सब्सक्राइब सबस्क्राइब बिश्तरी के निता के वीडियों के वीडियों आप रेप का नेचर डिसाइट किया है। आप इतने से अंदाजा लगा चुके होंगे कि मंत्री जी को कहां पैसा देना है खुद के गाडियों में तेल भराने के लिए सरकारी पैसे से जिंदगी कट रही है यासी से साथी जाद आपको बता दें कि बलिया के मूल लिमासी हैं उपें तिवारी चात्र राजनीती से लगाव रहा 1996 से लेके 1999 तक इन्होंने राजनीती के चक्कर में जेल भी काटे हैं तो यानि अलहाबात बोले तो प्रयाग राज की राजनीती से उभरे हुए ये सितारे जिन्हें खूब पता है कि उत्तर प्रदेश की किसी राजनीती से उठते हुए यहां तक पहुंचे हैं जिन्हें उत्तर प्रदेश की जनता का दर्द ना दिख रहा हो क्योंकि पैसा अगर अपनी खून की भाज़पा की अब बिगड़ते हुए नजारा रही है जिस तरीके से चुनाव सर पर है मंत्री मंत्रियों का इस तरीके से बयान भाज़पा के लिए कहीं भारी न पड़ जाए क्योंकि जनता हमारी के बाद महंगाई के मार से बूरी तरत रस्त है फिर मिलेंगे किसी और भीक दूर का और खबर के साथ तब तक के लिए जहें Bangkok आज कहने के लिए कोई मुद्दा नहीं है और विपक्ष मुद्दा भेहिन है और आप 2014 से पहले काखड़ा ले लिजेगा और आज का अखड़ा ले लिजेगा और प्रत्तिव्यक्ति आए मोदी जी और योगी जी की सरकार बनने के पहले क्या थी और आज कितनी है तो प्रति बेक्ति आए दूगणी बढ़ी हूई है दूगणी से भी जादे आज बढ़ी हूई है थे साड़े चार साल और उar सात साल के अंदर तिकना और पेटरॉल की किमत पेट्रोल और डीजल बिजनी की सप्लाई सरकार कर रही है आज चंद मुठी भर लोग हैं जो फोर विलर गाडियों से चलते हैं जिनको पेट्रोल की उपयोगता है आज समाज के अंदर 95% लोग हैं जिनको पेट्रोल क्यों सकता नहीं है और मुफ्त में आज सो करोड से उपर लोगों को मुफ्त में वैक्सिन सरकार ने दिया आज करोना में फ्री में इलाज दिया घर घर में दवाईया बाटी जा रही है मुफ्त में दवाई मुफ्त में पढ़ाई मुफ्त में सिचाई और मुफ्त में कढ़ाई यह सारा सरकार मुफ्त में सरकार ने लिया है और इस हिसाब से अगर अन्य राजियों की तूलना करेंगे तो अभी उत्तर प्रदेश में और देश में बहुत कम मुले बढ़ा है अगर प्रतिवेक्ति आमदनी क्या इसे तूलना करेंगे तो अभी पेट्रोल डिजल के दाम बहुत कम है